नमस्कार दर्शकों। दर्शकों, आज मैं बात करूंगा नवरात्रों पर किए जाने वाले विशेष उपायों की। इसके अंतर्गत कन्या राशि वाले अगर ये विशेष उपाय नवरात्रों में करेंगे तो उन्हें हर प्रकार से मदद मिलेगी, हर समस्या का समाधान होगा, चाहे धन से संबंधित समस्या हो, चाहे आप पर बहुत ज़्यादा कर्जा चढ़ गया हो, या शत्रु आपको परेशान कर रहे हों, या किसी भी तरह की आपको कोई रोग आपको परेशान कर रहा हो और उसका समाधान नहीं मिल रहा हो, तो ये उपाय आपको करना है, आपको अवश्य ही लाभ होगा। जैसे कि हम जानते हैं नवरात्रे आ रहे हैं, तो मित्रों ये उपाय उन लोगों को ही करना है जो लोग हर तरह से शुद्ध रहकर ये उपाय करेंगे, तभी उसको लाभ होगा। एक तो आपने किसी भी प्रकार का भोग विलास में लिप्त नहीं होना है। हर रोज नहा धोकर शुद्ध वस्त्र पहनकर पूजा पाठ करना है। माता का गुणगान करें, हनुमान चालीसा भी पढ़ सकते हैं और साथ में आप दुर्गा चालीसा भी पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको जो सामग्री चाहिए हर रोज वो है आपको दो नारियल के लड्डू बनाने हैं या बाजार से भी आप ला सकते हैं। दो पान के ताजे पत्ते चाहिए डंडी वाले, दो पीले फूल चाहिए, चाहे गेंदे के हों, गुलाब के हों या अन्य कोई भी हो। सोलह तरह का श्रृंगार में से कोई दो श्रृंगार हर रोज आपको लेना है। आपको ये सारा सामान लेकर के एक थाल में सजाना है। सजा करके आपने अपने घर में जो पूजा करते हैं, पूजा करने के बाद आप किसी भी दुर्गा मंदिर में जाएं और ये सारी सामग्री आप माता को अर्पित करें और अपनी जो भी समस्या है वो माता से कहें और अपनी कामना बताते हुए माता से प्रार्थना करें कि हे मैया, इन नवरात्रों में मैं ये उपाय करूंगा, मुझे इसका फल देना। तो आप ये उपाय करें और इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है कि जब भी ये उपाय आपने करना है तो बिल्कुल शुद्ध अवस्था में करें। और सुबह आप जब नहाएं तो थोड़ी सी फिटकरी जो होती है उसका चूरा करके रख लें और उसको पानी में डाल करके उस पानी से आपने स्नान करना है, पवित्र होना है और फिर ये उपाय आपको करना है।
एक निषेध है इसमें रात को दूध पीना, तो आप रात को कृपया करके जितने दिन ये पूजा करेंगे उतने दिन दूध नहीं पिएंगे। और ये उपाय आप कन्या राशि वाले विशेष तौर पर लाभदायक होगा, तो ये उपाय करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लें नवरात्रों में। धन्यवाद। जय माता दी।